आज हमें पढ़ना है कोलोनिलिजम गलोबलाइजेशन का एक डार्क साइड भी है कोलोनिलिजम याने की कोलोनिलिजम जैसे के हम इंडिया की एक्जाम्पल लेंगे कोलोनिलिजम मील्स रूल बाई पावरफुल कंट्री और वी कंट्री जैसे के बिटेन का रूल यहां पे रहा है वो पावरफुल कंट्री थी तो इंडिया उसकी कोलोनि थी वी कंट्री थी अब हम आगे समझेंगे यानि यूर्पियन कंट्री ने बाकी कंट्री के उपर कबजा किया जैसे इंडिया पे भी कबजा किया था तो हम तो यह जो इंडिया है इसमें क्या क्या चीजें हुई पैन्फुल एकोनोमिक सोशल एकॉलिजिकल चेंजिस इन कॉलोनियल सोसाइटी मतलब यूर्पियन कंट्री ने अपना तो फाइदा देखा लेकिन अपनी कॉलोनिस का नुक्सान किया यह चीज तो है तो कौन कौन सी जो दूसरे वी कंट्री पे कबजा कर रही थी उन में इसे पाउरफुल कंट्री थी बिरिटिन, बेलजियम, फ्रांस अब कॉलनिस की बात हो रही है तो अफरीका भी यहां मतलब अफरीका तो वी कंट्री थी गरीब कंट्री थी खुद कॉलनी बन गया था लेकिन कैसे लेंड के हिसाब से बहुत सारा रिसूर्स है नैचरल रिसूर्स है फोरेस्ट कवर्ड एरिया है जिसकी वज़ा से लाइव स्टॉक बहुत ज़ादा लाइव स्टॉक में जानवर, बेड़, बकरी सब कुछ था उनके पास तो उनके पास 90 परसंट जो एकनॉमी थी अफरीक 90 परसंट एकनॉमी उनकी इसी पर डिपेंडेंट थी अफरीका के लोग खुश थे इनको किसी चीज से इंटरेस्ट नहीं था लेकिन बिच्शर्स ने क्या किया इन्होंने कॉलिनी बनाई थी अफरीका में कैसे कब जा किया अफरीका को इन्होंने दिमाग लगाया वहां के लोगों का जो actual occupation था लाइव स्टाउक में एक वो लाइव स्टाउक ही था मवेशी बेडबकरी में एक बीमारी फैल गई that is render pest और ये render pest एक बीमारी थी मवेशी जिससे इनकी death होती थी बेडबकरीं की जो है इस बीमारी में 90% बेडबकरीं मारी गई मतलब लोगों का जो man occupation था वही खतम हो गया और इसके बाद जो एफरिकल लोगों को forced labor के लिए exploit किया गया मतलब अब क्या जब इनके पास कुछ बचा ही नहीं लाइव स्टाउक भी खतम हो गया अब क्या करेंगे ये मजदूरी करने पे मजबूर हो गए और बरतनिया लेबर के लिए exploit किया इस्तिमाल किया जबरदस्ती अब दूसरा आरा है यहां पे इंडेंटियोड लेबर ये क्या होता है ये एक लेबर सिस्टम है एक मजदूरी सिस्टम है यानि कि जिसमें agree किया जाता है जिसमें laborers को agree किया जाता है कि वो बिना salary के काम करें बना ती यह एक ऐसा लेबर सिस्टम है जैसे मान लो इंडिया में ब्रिट्शिर्स क्या करते थे देखो यहां पर पिक पे भी दिखाया गया है कैसे इनको यह बाहर ले जा रहे हैं शिप में मजदूरों को यहां से लोगों को उठा के मतलब अपनी अलग-अलग कंट्रीज में ऐस सिलेव यह गुलाम काम करेंगे और बिना तन खाके और अपने मन मुताबिक काम करवाते थे यूर्पेयन्स इनको तो यह इंडेंटर लेबर है जो यह चीज शुरू हो गई तो यह चीज तो आज का हमारा टॉपिक अलाँ हाफीज झाल झाल